sitapur के द्वितीय वाहिनी पी एस सी गेस्ट हाउस में नजरबंद की गई कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने सरकार को बड़ा संदेश दिया है। प्रियंका ने गेस्ट हाउस में झाड़ू लगाई, जिसका वीडियो सोशल media पर तेजी से viral हो रहा है। कांग्रेसियों का कहना है कि प्रियंका ने झाड़ू लगाकर ये संदेश दे दिया है कि भाजपा सरकार को साफ कर देंगी। प्रियंका फिलहाल यहां अनशन पर हैं और लखीमपुर जाने की जिद पर अड़ी है। दरअसल लखीमपुर जाते समय sitapur के हरगांव से हिरासत में ली गई कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी को द्वितीय वाहिनी पी एस सी के गेस्ट हाउस में रखा गया है। इसके बाद सोमवार की भोर से ही कांग्रेसियों में उबाल है। सुबह द्वितीय वाहिनी पी एस सी गेट के बाहर पुलिस और कांग्रेसियों में टकराव हुआ। इसके बाद कांग्रेस ब्रिगेड ने सड़क पर उतरकर प्रदर्शन किया। दरअसल कांग्रेसी लगातार प्रियंका को रिहा करने की मांग कर रहे हैं, जबकि प्रियंका लखीमपुर जाने की जिद पर अड़ी हुई है। उनसे केवल कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष को ही मिलने की इजाजत दी गई है। इस बीच द्वितीय वाहिनी पी एस सी के गेस्ट हाउस से प्रियंका का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें वो झाड़ू लगाती नजर आ रही हैं। प्रियंका ने किस मकसद से झाड़ू थामी है, ये तो वही बता सकती हैं। बहरहाल उनके इस वीडियो ने कांग्रेसियों को नई ऊर्जा दे दी है। इस बीच कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू का बयान भी सामने आया है। सुनिए उनका क्या कहना है।
विरोध लोकतंत्र में हमारा अधिकार है और विरोध करने वालों को आप गाड़ी से कुचल के मार देंगे, मुकदमा दर्ज न करना, कार्रवाई न करना, गिरफ्तारी न करना, क्या दर्शाता है इस सरकार का? और जब आदरणीय प्रियंका गांधी जी मौके पर जाकर संवेदना व्यक्त करना चाहती हैं, मिलकर उनके दुख में अपने आप को शरीक करना चाहती हैं, तो सरकार को डर किस बात का है? सच्चाई खुल जाएगी। पूरी तरह यह सरकार अराजक हो चुकी है। इस सरकार में कानून व्यवस्था तो फेल है ही, जंगल राज में उत्तर प्रदेश तब्दील हो चुका है। इस सरकार के खिलाफ आदरणीय प्रियंका गांधी जी जब वहां जा रही थी, उन्हें गिरफ्तार करके लाकर यहां बंद किया गया है। आदरणीय दीपेंद्र हुड्डा जी के साथ बदसलूकी हुई, प्रियंका जी के साथ बदसलूकी हुई। क्या करना चाहती है सरकार? आज उन्हें लाकर यहाँ बंद किए, हम सब लोगों को बंद करने का काम किए। डरने वाले लोग नहीं है, लड़ेंगे। जब तक प्रियंका जी ने तय किया, जब तक उस परिवार के लोगों से मिल नहीं लेंगे, किसी कीमत पर वापस नहीं जाएंगे। सरकार को झुकना ही पड़ेगा। मैं समझता हूं आदरणीय प्रियंका गांधी जी ने इस लड़ाई की शुरुआत की है और लड़ाई की का अंत और न्याय भी आदरणीय प्रियंका गांधी जी से ही बिल्कुल जाएंगे।
तो मतलब लल्लू जी प्रियंका जी जाएंगे लखीमपुर खीरी जाकर रहेंगे।
मैं तो बड़ा स्पष्ट हूं कि आदरणीय प्रियंका जी ने बड़ा स्पष्ट शब्दों में कहा है कि जब तक हम पीड़ित परिवार से मिल नहीं लेंगे, किसी कीमत पर हमारा कदम पीछे नहीं जाएगा। परिणाम जो भी हो, जितना दिल जेल या तो जेल भेजे, नहीं तो हम पीड़ित प्रशासन लाख मना करे। इसके पहले भी हाथरस में मना किया था, हम लड़ाई लड़े, आदरणीय प्रियंका गांधी जी, राहुल गांधी जी मिले और आज भी मिले। पिछले समय में भी जब आदिवासी भाई बहनों की निर्मम हत्या हुई थी उस समय भी लड़े और मिले। और पुनः यह संकल्प है आदरणीय प्रियंका गांधी जी का कि हर हाल में हम उस परिवार से मिलेंगे।